बुद्धि एवं शक्ति का दाता गजकेसरी योग। नमस्कार, मैं astroguruma drjyotijoshi आप सभी ज्योतिष प्रेमी एवं अध्ययनकर्ताओं का हार्दिक स्वागत करती हूँ। हम ज्योतिष एक एक विषय का शास्त्रोक्त पद्धति से अध्ययन कर रहे हैं। हर विषय को विस्तार से समझ जाने का मेरा प्रयास है। उस अनुसार आज हम गजकेसरी योग इस विषय पर विस्तार से वार्तालाप करेंगे। यह सब जानकारी शास्त्रीय होने के कारण एक बार सुनने पर यदि आपको समझ में न आए तो उसे पुनश्च सुने ताकि आपका अध्ययन परिपूर्ण हो। विषय को लेकर यदि आपके कोई प्रश्न हो तो उन्हें कमेंट बॉक्स में लिखें। ज्योतिष के अनुसार गजकेसरी योग कुंडली का एक अत्यंत महत्वपूर्ण योग माना जाता है। गजकेसरी इस नाम से ही उसमें महत्व छिपा है। गज का अर्थ हाथी और केसरी का अर्थ सिंह होता है, जिस कारण गजकेसरी योग अर्थात जिसके द्वारा हाथी घोड़े खड़े हो या आज की भाषा में कहा जाए तो बीएमडब्ल्यू या मर्सिडीज खड़ी हो, साथ ही हाथी और सिंह जैसी शक्ति के शुभ फल जातक को इस योग द्वारा प्राप्त हो सकते हैं। इस योग के प्रभाव से जातक शक्तिशाली होने के साथ बुद्धिमान एवं विद्वान भी बनता है, जिस कारण समाज में उसे सम्मान, प्रतिष्ठा, आदर प्राप्त होता है। गजकेसरी योग के प्रभाव के कारण जातक का स्वभाव गंभीर एवं प्रभावशाली बनता है। उसके शब्दों को उचित सम्मान मिलता है। साथ ही जातक बड़ा कर्तृत्ववान बनता है। यह योग कुंडली में कैसे तैयार होता है, इसका हम अध्ययन करेंगे। कुंडली में गजकेसरी योग गुरु एवं चंद्रमा इन दो ग्रहों से बनता है। जिस कुंडली में चंद्रमा से गुरु प्रथम, चतुर्थ, सप्तम या दशम स्थान में स्थित होता है, उस कुंडली में गजकेसरी योग बनता है। यह अत्यंत शुभ योग होने के कारण उसमें बड़ी शक्ति होती है, इतनी कि इस शुभ योग के प्रभाव से जातक का संपूर्ण जीवन बदल सकता है। नौकरी और व्यवसाय में बड़ी सफलता मिलती है। धन संपत्ति से जातक का जीवन परिपूर्ण बनता है। यह योग शुभ होने के साथ अत्यंत दुर्लभ भी है, क्योंकि यह योग पूर्ण होने के लिए ज्योतिष में कुछ नियम बताए गए हैं। वे नियम इस प्रकार के हैं। कुंडली में गुरु और चंद्र दोनों शुभ होने चाहिए। दोनों ग्रह नवमांश कुंडली में स्वस्थान या मित्र ग्रह के स्थानों में होने चाहिए। दोनों ग्रहों को अंशात्मक बल प्राप्त होना चाहिए। दोनों ग्रह अशुभ कर्तरी में ना हो, चंद्रमा और गुरु दोनों ग्रहों पर अशुभ ग्रहों की दृष्टि ना हो। ज्योतिष के अनुसार किसी भी कुंडली में कोई भी शुभ योग बनने के लिए पहली शर्त होती है कि योग बनाने वाले सभी ग्रह शुभ होने चाहिए, क्योंकि कुंडली के अशुभ ग्रहों द्वारा शुभ योगों का निर्माण नहीं हो सकता। ज्योतिष का यह नियम गजकेसरी योग को भी लागू होता है। इसीलिए कुंडली में गजकेसरी योग निर्माण होने के लिए इस योग का निर्माण करने वाले चंद्रमा और गुरु ग्रह कुंडली में शुभ होने चाहिए। दोनों में से एक भी ग्रह अशुभ हो या उसे कोई दोष लगता हो तो गजकेसरी योग नहीं बन सकता। साथ ही चंद्रमा और गुरु दोनों अशुभ हो तो उनसे अशुभ योग का निर्माण होता है। इसे उदाहरण देकर स्पष्ट करें तो मान लीजिए कि कुंडली में शुभ चंद्रमा अशुभ गुरु के साथ एक ही स्थान में हो या केंद्र स्थान में हो तो गजकेसरी योग का निर्माण हो नहीं सकता। इसके विरुद्ध शुभ चंद्रमा को अशुभ गुरु का दोष लगकर उसका प्रभाव कम हो सकता है। परिणाम स्वरूप चंद्र से मिलने वाले शुभ फल भी जातक को नहीं मिलेंगे। इस प्रकार ही किसी कुंडली में गुरु शुभ हो और चंद्र अशुभ हो तो गजकेसरी योग का निर्माण असंभव है। इसके विरुद्ध शुभ गुरु का अशुभ चंद्रमा को दोष लगकर उसका प्रभाव कम हो सकता है, जिस कारण गुरु के प्रभाव क्षेत्रों पर परिणाम होकर जातक को अशुभ फल प्राप्त हो सकते हैं। कुंडली में चंद्रमा और गुरु दोनों का अशुभ होना जातक की दृष्टि से अत्यंत अशुभ होता है, जिस कारण जातक के विभिन्न क्षेत्रों में नुकसान हो सकते हैं। ज्योतिष के अध्ययन करता होने के नाते किसी कुंडली का विश्लेषण करते हुए ग्रहों की स्थिति का अवलोकन सूक्ष्मता से करना चाहिए। उसमें गजकेसरी योग देखना हो तो पहले जो नियम बताए गए हैं उनका अवलोकन करना चाहिए, उसके बाद ही उचित निष्कर्ष तक पहुंचना चाहिए। लग्न के अनुसार कुंडली में गजकेसरी योग का निर्माण कैसे होता है उसे हम अब समझ लेते हैं। मेष लग्न का स्वामी मंगल ग्रह है, उसमें चंद्रमा और गुरु दोनों से मंगल के अच्छे संबंध है। परिणाम स्वरूप मेष लग्न में चंद्र और गुरु का गठबंधन जातक के लिए गजकेसरी योग का निर्माण करने वाला होता है। विशेष रूप से द्वितीय, चतुर्थ और नवम स्थान में यह गठबंधन हो तो वह जातक के लिए अधिक शुभ फलदायी सिद्ध होता है।
मेष लग्न में निर्माण होने वाले गजकेसरी योग के कारण जातक साहसी, निर्भय, तर्कशील बनता है। अपने शत्रुओं पर विजय प्राप्त करने की शक्ति उसमें होती है। वाद विवाद में तो उसे कोई भी पराजित नहीं कर सकता। वृषभ लग्न। वृषभ लग्न का स्वामी शुक्र ग्रह है। वृषभ लग्न के लिए चंद्रमा तृतीयेश तो गुरु अष्टमेश और लाभेश होता है। परिणाम स्वरूप इस लग्न में यदि गजकेसरी योग निर्माण हो तो वह जातक के लिए लाभकारी हो, यह आवश्यक नहीं होता। वृषभ लग्न का स्वामी शुक्र और गुरु एक दूसरे के शत्रु ग्रह माने जाते हैं। यदि प्रथम स्थान में यह योग संपन्न हो तो उच्च अवस्था का चंद्रमा और लाभेश गुरु का गठबंधन लाभकारी हो सकता है। वृषभ लग्न हो तो स्थान के अनुसार इस योग के महत्व में बदलाव होगा। इस लग्न में बने गजकेसरी योग के कारण जातक आध्यात्मिक कार्यों में रुचि रखने वाला, सभी के प्रति हृदय से प्रेम रखने वाला और परोपकारी होता है। मिथुन लग्न का स्वामी बुध ग्रह है। इस लग्न में चंद्रमा द्वितीय स्थान का तो गुरु सप्तम और दशम स्थान का स्वामी होता है। मिथुन लग्न में गुरु यदि धनु, मीन या कर्क राशि में हो तो निर्माण होने वाला गजकेसरी योग जातक के लिए लाभकारी होता है। कारक अकारक ग्रहों के नियमों के अनुसार के गुरु को केंद्राधिपति दोष लगता है। गजकेसरी योग के प्रभाव से जातक दूसरों का हित देखने वाला एवं प्रभावशाली होता है। साथ ही सम्मिश्र फल या स्थान के अनुसार इस योग के महत्व में परिवर्तन होगा। कर्क लग्न। कर्क लग्न का स्वामी स्वयं चंद्र है, साथ ही गुरु षष्ठेश और भाग्येश भी है। इसलिए कर्क लग्न में निर्माण होने वाले गजकेसरी योग से जातक को अत्याधिक शुभ फल प्राप्त होते हैं। गजकेसरी योग के प्रभाव से जातक विद्वान बनता है। वह जिन क्षेत्र में जाता है वहाँ उसे सफलता मिलती है, मान सम्मान प्रतिष्ठा कमाता है। ऐसा जातक अच्छे संस्कारों से परिपूर्ण होता है, सभी को अपने साथ लेकर चलता है। ऐसे जातक की प्रत्येक मनोकामना पूर्ण करने की शक्ति गजकेसरी योग में होती है। सिंह लग्न का स्वामी रवि ग्रह है। सिंह लग्न की कुंडली में चंद्रमा यदि मीन राशि और गुरु धनु राशि में हो तो उनमें निर्माण होने वाला गजकेसरी योग जातक के लिए अत्यंत शुभ माना जाता है।
ग्रहों की अन्य स्थिति में योग की शुभता थोड़ी कम होती है। सिंह लग्न में बनने वाला गजकेसरी योग जातक को शक्ति प्रदान करता है। चंद्रमा लग्नेश रवि का भले ही मित्र हो, लेकिन व्ययेश होने के कारण गजकेसरी योग की शुभता में कमी होती है। कन्या लग्न का स्वामी बुध ग्रह है। कन्या लग्न की कुंडली में गुरु ग्रह यदि मीन राशि में और चंद्र धनु या मीन राशि में हो तो उनसे निर्माण होने वाला गजकेसरी योग अत्यंत लाभकारी सिद्ध होता है। जिनकी कुंडली में ऐसा योग होता है, वे जातक बुद्धिमान, साहसी, धार्मिक वृत्ति के, सामाजिक दायित्व की भावना रखने वाले और न्यायप्रिय होते हैं। चंद्रमा और गुरु लग्नेश बुध के शत्रु होने के कारण जातक को सम्मिश्र फल प्राप्त हो सकते हैं। तुला लग्न का स्वामी शुक्र ग्रह है। तुला लग्न की कुंडली में गुरु तृतीय और षष्ठ स्थान का तो चंद्रमा दशम स्थान का स्वामी होता है। इस लग्न में गुरु कर्क राशि और चंद्रमा मकर राशि में हो तो गजकेसरी योग का निर्माण होता है। महत्वपूर्ण बात है कि उससे जातक को शुभ फल प्रदान होने की क्षमता होती है, लेकिन अन्य ग्रह स्थिति में तुला लग्न के लिए गजकेसरी योग के फल पूर्ण जातक को नहीं मिलते। तुला लग्न के लोग इस योग के प्रभाव से अपने जन्म स्थान से दूर जाकर धन कमा सकते हैं। लग्नेश का शत्रु होने के कारण गुरु अधिक शुभ फल नहीं दे सकता, इसलिए जातक के स्थान के अनुसार फल प्राप्त होते हैं। वृश्चिक लग्न का स्वामी मंगल ग्रह है। इस लग्न की कुंडली में गुरु ग्रह द्वितीय और पंचम स्थान का तो चंद्रमा भाग्य स्थान का स्वामी होता है। वृश्चिक लग्न की कुंडली में गुरु यदि लग्न स्थान में हो और चंद्रमा सप्तम स्थान अर्थात वृषभ राशि में हो तो उनमें दृष्टि संबंध तैयार होकर गजकेसरी योग का निर्माण होता है। यह योग अत्यंत शुभ माना जाता है। इस योग के प्रभाव से जातक अपने कार्यक्षेत्र में सफल होकर बड़ा नाम कमाता है। वह जुबान का पक्का होता है। परिणाम स्वरूप उसकी जुबान को समाज में बड़ी प्रतिष्ठा मिलती है। चंद्रमा और गुरु दोनों ही लग्नेश के मित्र शुभ स्थानों के स्वामी होने के कारण इस लग्न में गजकेसरी योग अत्यंत महत्वपूर्ण माना जाता है। स्थान के अनुसार उसके फलों में बदलाव होता है।
धनु लग्न का स्वामी गुरु ग्रह है। गजकेसरी योग निर्माण होने में गुरु की भूमिका महत्वपूर्ण होती है, जिस कारण धनु लग्न में निर्माण होने वाला ग्रह योग अत्यंत प्रभावकारी होता है। लेकिन उसके लिए गुरु शुभ स्थिति में होना चाहिए। अन्य ग्रहों की स्थिति भी शुभ होनी चाहिए। यदि ऐसा न हो तो इस योग के फल पूर्ण रूप से मिलते नहीं। इस योग के शुभ प्रभाव से धनु लग्न के जातक शिक्षा के क्षेत्र में बड़ी उन्नति प्राप्त करते हैं, धार्मिक कार्यों में रुचि रखते हैं। धनु लग्न के लिए चंद्रमा अष्टम स्थान का स्वामी है। ज्योतिष नियमों के अनुसार चंद्रमा और रवि को अष्टम स्थान का दोष लगता नहीं है, लेकिन चंद्रमा के पास अन्य किसी स्थान का भावेशत्व न होने के कारण धनु लग्न के लिए वह अधिक लाभकारी नहीं होता है। साथ ही स्थान के अनुसार उसके फलों में बदलाव होते हैं। मकर लग्न का स्वामी शनि ग्रह है। शनि और गुरु में समत्व का रिश्ता है तो शनि और चंद्रमा में शत्रुत्व का रिश्ता है। मकर लग्न की कुंडली में गुरु तृतीय और द्वादश स्थान का तो चंद्रमा सप्तम स्थान का स्वामी होता है। शनि और शनि और गुरु की मित्रता के कारण इस कुंडली में निर्माण होने वाला गजकेसरी योग मध्यम फलदायी माना जाता है, जिस कारण जातक को सामान्य फल मिलते हैं, उसमें भी स्थान के अनुसार बदलाव होते हैं। कुंभ लग्न का स्वामी शनि ग्रह है। परिणाम स्वरूप मकर लग्न के जैसे ही गजकेसरी योग के फल इस लग्न को प्राप्त होते हैं, लेकिन एक दोष भी लग्न में उत्पन्न होता है, क्योंकि कुंभ लग्न में चंद्रमा षष्ठ स्थान का स्वामी होता है। ज्योतिष के अनुसार षष्ठ स्थान को अशुभ स्थान माना जाता है। फलस्वरूप कुंडली में निर्माण होने वाले गजकेसरी योग का प्रभाव कम होता है, जिस कारण जातक को सामान्य फल मिलते हैं और उसमें भी स्थान के अनुसार बदलाव होते हैं। मीन लग्न का स्वामी गुरु ग्रह है। गजकेसरी योग निर्माण में गुरु की भूमिका कितनी महत्वपूर्ण होती है, यह हमने जान लिया है। इसलिए मीन लग्न में निर्माण होने वाला गजकेसरी योग सर्वश्रेष्ठ माना जाता है। अन्य लग्न में निर्माण होने वाले योग की तुलना में उसका प्रभाव अत्यधिक होता है। इस योग के शुभ प्रभाव से जातक अत्यंत ज्ञानी, धर्म का पुरस्कार करने वाला होता है। समाज को उचित मार्गदर्शन दिखाने की शक्ति उसमें होती है। समाज भी उसकी हर एक चीज़ को मान्य करता है।
इस विषय को समझने के लिए इतनी जानकारी पर्याप्त है। हम यही रुकते हैं। मैं आपको पुनश्च बताना चाहूँगी कि यह सब शास्त्रीय जानकारी होने के कारण हो सकता है कि एक बार सुनने से समझ न आए, इसलिए उसे पुनश्च अवश्य सुने, पूर्ण रूप से समझ ले ताकि आपका ज्योतिष ज्ञान परिपूर्ण हो सके। अगले भाग में हम ज्योतिष के नवीनतम जानकारी के साथ पुनश्च अवश्य मिलेंगे। धन्यवाद। शुभम भवतु। जय ज्योतिष।
ज्योतिष का अध्ययन तथा शास्त्र की शास्त्रीय तरीके से पढ़ाई करने के लिए मेरी दो किताबें प्रकाशित हो चुकी है, उनका अवश्य लाभ लीजिए।
Please like, share and subscribe the channel. और हाँ, बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद।